नमस्कार, न्यूज क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। बलात्कार पर देश भर में जबरदस्त आक्रोश है। दुनिया की नजर में भारत महिलाओं के लिए एक असुरक्षित देश बन गया है। हैदराबाद में डॉक्टर के साथ जो इंसानियत को शर्मसार करने वाली बलात्कार की घटना और उसके बाद उसे जिंदा जलाने की दिल दहलाने वाले वाकये ने हम सबको भीतर तक उद्वेलित कर दिया है। बिहार के बक्सर जिले में भी ठीक इसी तरह से एक युवती के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ, उसे गोली मारी गई और उसके बाद उसे जिंदा जलाने का मामला सामने आया है। समाज में एक तरफ हम बर्बर और ज्यादा से ज्यादा नृशंस होते जा रहे हैं, वहीं दोषियों को पकड़ने, समयबद्ध ढंग से सजा दिलवाने, बलात्कार मुक्त समाज बनाने के बजाय उन्हें सरेआम फांसी पर लटकाने से लेकर भीड़ द्वारा मारे जाने, लिंचिंग किए जाने तक की बात संसद में सांसद उठा रहे हैं। सांसद जया बच्चन का संसद में यह कहना कि दोषियों की लिंचिंग होनी चाहिए, बेहद शर्मनाक और चिंताजनक वक्तव्य है। इसे बलात्कार के खिलाफ गुस्से के रूप में देखना एक बड़ी भूल होगी। यह लिंचिंग को जस्टिफाई करने वाला बयान है। भीड़ द्वारा पीट पीट कर मार डालना एक जघन्य अपराध है। इस अपराध के पक्ष में सांसद का यह बयान लोकतंत्र को, कानून व्यवस्था को बिल्कुल नकारने वाला एक परेशान कुन पूरा नजरिया उनका पेश करता है। बलात्कार के लिए जो कानून है, सही ढंग से उनका पालन हो, पुलिस को किस तरह से हम संवेदनशील बनाएं, तुरंत किस तरह से एक्ट करे, दबिश करे, दोषी कितना भी ताकतवर क्यों ना हो उसे तुरंत पकड़ने की गारंटी हो, ऐसा ना करने वाले पुलिसकर्मियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होना, ऐसे तमाम जरूरी कदमों पर बात करने के बजाय, उन्हें युद्ध स्तर पर लागू करने के बजाय पीड़िता के इर्द गिर्द बात होना, समाज में इस तरह की नृशंस और बर्बर रवैये के बारे में बात होना दरअसल बलात्कार मुक्त समाज की बात नहीं है। पीड़िता और उसके परिवार को, पूरे समाज को न्याय के लिए जिस तरह से संघर्ष करना पड़ता है, उसके लिए जो पूरी मशक्कत है उसे किस तरह से सरल किया जाए, बलात्कारियों का किस तरह से बायकॉट हो, समाज में हर तरफ महिलाओं का एक आजाद बेखौफ माहौल कैसे हो, इस पर बात करने के बजाय, इसकी गारंटी करने के बजाय हम पाते हैं कि इस तरह के बयान दिए जाते हैं ताकि कुछ भी ना किया जा सके। जहां पर ठोस कार्रवाई की जरूरत है वहां पर ठोस कार्रवाई ना हो। जिन पुलिसकर्मियों ने तुरंत कार्रवाई नहीं की उनके खिलाफ गुस्से को इस तरह से डाइवर्ट किया जाता है। इससे जुड़ी दो और अहम बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूं। आपसे दरअसल पूछना चाहती हूं कि बलात्कार पर जब भी कोई घटना होती है, हमारा गुस्सा होना, हमें सड़कों पे उतरना, ये बहुत लाजमी है। ये हमारे जिंदा होने की निशानी है, हमारे अंदर इंसानियत बची है, इसका एक प्रतीक है। लेकिन अक्सर यह गुस्सा बहुत सिलेक्टिव होता है। क्यों ऐसा होता है कि बलात्कार की कुछ घटनाओं पर हमारा खून नहीं खौलता? आपको याद होगा कि उत्तर प्रदेश में भाजपा के विधायक कुलदीप सेंगर पर बलात्कार का आरोप लगा था। पीड़िता के पूरे परिवार को तकरीबन खत्म कर दिया गया, यहां तक कि पीड़िता पर ही ट्रक चलवा दिया गया। लेकिन कुलदीप सेंगर को बचाने के लिए पूरा तंत्र पूरी बेशर्मी से लगा हुआ था। और तो और भाजपा के जो सांसद हैं Sakshi Maharaj, वह उनसे जेल में मिलने गए, धन्यवाद दिया। तब आखिर हमें जो सभ्य समाज है उसे गुस्सा क्यों नहीं चढ़ा कि एक बलात्कारी को बचाने के लिए यूपी की जो पूरी सरकार है, पूरी पुलिस है और केंद्र की जो सरकार है वो कैसे खड़ी हुई है? क्या संसद में जो सांसद थे उन्होंने कुलदीप सेंगर को सरेआम सजा देने की उस समय बात की? भाजपा के दूसरे नेता चिन्मयानंद जो खुद को स्वामी कहते हैं, उन पर बलात्कार का आरोप लगाने वाली पीड़िता जो छात्रा थी उसने वीडियो तक जारी करने का साहस किया। वह छात्रा आज जेल में है और चिन्मयानंद आज बाहर हैं, इलाज करवा रहे हैं। ये जो सारा सीन हमें दिखाई देता है कि उनके खिलाफ, चिन्मयानंद के खिलाफ क्रोध नहीं है, वहां गिरेबान पकड़ के लोगों से पूछा नहीं जा रहा है कि आखिर यह कौन सा कानून है जो कुलदीप सेंगर, चिन्मयानंद और बाकी ऐसे अनगिनत लोगों के ऊपर कार्रवाई करने को तैयार नहीं होता। चुनावी सुधारों पर काम करने वाली एक संस्था है एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म, और इसके अध्ययन जो उसने किया है सांसदों के बारे में, किस तरह से उनका बैकग्राउंड है, उससे पता चलता है कि सबसे ज्यादा जो बलात्कार के मामले इस समय जो सदन चल रहा है उसमें तमाम जघन्य अपराधों के साथ-साथ बलात्कार के मामले सबसे अधिक भाजपा सांसदों पर हैं। लिहाजा देश में जो इतना आक्रोश फूटा है उसके बाद भी प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जो बात-बात पे ट्वीट करते हैं, बात-बात पे हर चीज पे अपनी राय रखते हैं, अभी तक उन्होंने एक शब्द इस पे नहीं कहा है। बलात्कार के खिलाफ जो पूरा मामला उठा है उस पे एक शब्द नहीं कहा है उन्होंने। हमें समझ आता है कि आखिर वह क्यों चुप हैं और क्यों ना हों। उनकी सरकार की छत्रछाया में एक बलात्कार, यौन उत्पीड़न के गंभीर आरोपों में घिरा बाबा नित्यानंद देश से भाग जाता है और जो खबरें आ रही हैं अभी कि बलात्कार का आरोपी यह व्यक्ति एक टापू खरीदता है, उसे कैलासा नाम देकर देश बनाने की घोषणा करता है, हिंदू राष्ट्र बनाने की घोषणा करता है। इस ढोंगी बलात्कार के आरोपी की तमाम फोटो आपको दिखाई दे जाएगी जो नेताओं के साथ है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र modi भी शामिल हैं। हमारा सवाल ये है आपसे, अपने आप से, समाज से कि आखिर सत्ता की छत्रछाया में जो ये बलात्कारी पनप रहे हैं, जिनकी लंबी लिस्ट है, यह लिस्ट आप तक भी पहुँची है, हम तक भी है, हम सब जानते हैं, इनके खिलाफ हमारा गुस्सा क्यों नहीं उमड़ता? हम क्यों नहीं इन्हें अकाउंटेबल बनाते? क्यों नहीं सत्ता का गिरेबान पकड़ के कहते हैं कि इन बलात्कारियों को जब तक तुम बाहर नहीं करोगे तब तक तुम हमारे पास नहीं आ सकते। जब तक औरतों के खिलाफ जो जुल्म करते हैं इन्हें हम जिम्मेदार नहीं बनाएँगे, इन्हें हम पीछे नहीं भेजेंगे सलाखों के, तब तक सही ढंग से बलात्कार को रोकने की राजनीतिक पहल नहीं हो पाएगी। यह समझना जरूरी है कि बलात्कार एक या दो को फांसी पे चढ़ाने से नहीं रुकता। फांसी का प्रावधान तमाम बहसों के बाद किया गया, लेकिन जो स्त्री विरोधी माहौल बनाया गया है, जो लोगों को पता है कि करने के बाद वो देश के बाहर चले जाते हैं, हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं और उनका कुछ नहीं होता, जब तक ऐसे लोगों को हम पकड़ेंगे नहीं तब तक औरत को बचाना, औरत का सम्मान करना, ये सारे शब्द सत्ता को इस्तेमाल नहीं करने होंगे। दोस्तों, अब हम चलते हैं एक ऐसी खबर की ओर जिस पर मीडिया में बहुत कम चर्चा हुई और हिंदी पट्टी में तो तकरीबन नहीं के बराबर। ये हृदय विदारक खबर आई है तमिलनाडु से। तमिलनाडु के कोयंबटूर जिले के मेट्टीपलायम में एटी कॉलोनी में छुआछूत की दीवार, ध्यान दीजिए, छुआछूत की दीवार ने 17 भारतीय नागरिकों की जान ले ली। यह दीवार एक दबंग जाति के सिवा सुब्रमण्यम ने बनाई थी ताकि उनके घर के पीछे जो दलित बस्ती है वहां की हवा भी उन्हें छू ना पाए, वहां के लोग उन्हें देख ना पाए। यह दीवार थी 20 से 22 फीट ऊंची, 80 फीट लंबी और 2 फीट मोटी। यह दीवार भारत की बजबजाती जाति व्यवस्था की घिनौनी तस्वीर है। पूरे तमिलनाडु में इस तरह की दीवारों का चलन है, जहां दबंग जातियां इन्हें अपने घर के उस ओर खड़ा करती हैं जहां से दलित बस्ती सटी होती है। इसे तमिल भाषा में तीन दामाई सुवेर कहते हैं, यानी अस्पृश्यता की दीवार, untouchability वॉल कहा जाता है। इस घटना में मारे गए सारे दलित अरुंधतियार समुदाय से थे।
यहाँ पर तकरीबन 300 घर हैं इन इस समुदाय के। ये लोग लंबे समय से इस दीवार को हटाए जाने के लिए प्रशासन से मांग कर रहे थे। वहाँ से जो बच्चे बोल रहे हैं, पूरे के पूरे परिवार खत्म हो गए वहाँ पर। जिस तरह के ब्यौरे आ रहे हैं, जिस तरह के बयान आ रहे हैं, उससे एक बात बिल्कुल साफ होती है कि यहाँ पर रहने वालों को यह अंदेशा था कि यह दीवार कभी भी गिर सकती है। यह दीवार घृणा पर आधारित थी, यह दीवार नफरत पर आधारित थी। सवाल यह है कि इस दीवार के खिलाफ और इस तरह की जो अनगिनत दीवारें हैं उनके खिलाफ तमिलनाडु में आंदोलन चल रहे हैं। लंबे समय से अनटचेबिलिटी वॉल के खिलाफ दलित संगठनों के साथ साथ तमिलनाडु untouchability इरेडिकेशन फ्रंट वह एक आंदोलन कर रहा है। इस फ्रंट के के सुमवेल राज ने हमें बताया कि प्रशासन पूरी तरह से इस घटना के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि यहाँ बस्ती के लोग खुद जाकर मिलकर आए थे। बारिश से पहले भी उन्हें अंदेशा था, क्योंकि ये जो दीवार है, यह दीवार सिर्फ पत्थर और पत्थर रखे गए थे, इस पे पैसा भी नहीं खर्च किया गया था। अब आप अंदाजा करिए कि ये जो 20 फीट ऊँची दीवार बनाई थी, यह दीवार पत्थरों पे कोई ईंट और सीमेंट से नहीं बनी हुई थी। यहाँ पे मोटे-मोटे बड़े-बड़े पत्थर रखे थे, जो जैसे ही बारिश हुई वहाँ पर यह गिर गई। इस फ्रंट ने, जिस फ्रंट की हम बात कर रहे हैं, इस तरह की दीवारों को गिराने का काम किया है। मदुरई में भी इस तरह की दीवार गिरी है। इस घटना के बाद लोकसभा सांसद और वीसीके के नेता डी रवि कुमार ने, जो दिल्ली में सामाजिक न्याय और अधिकारिता केंद्रीय मंत्री हैं थावरचंद गहलोत, उनको पत्र लिखा, हस्तक्षेप की मांग की, तब जाके ये कुछ मामला दिल्ली तक पहुँचा। इस घटना के बारे में हमने तमिलनाडु के कुछ प्रबुद्ध बुद्धिजीवियों से बात की, उनसे जानना चाहा कि ये जो अनटचेबिलिटी वॉल है, इसके पीछे क्या मानसिकता काम करती है। तमिल लेखिका और दलित मुद्दों पर तीखा लिखने वाली बामा ने हमें फोन पर बताया।
Untouchability wall. See, the whole issue is um, uh, not they, they, their uh, hatred feeling towards Dalits. They don't want to mingle with them. That is the main thing. Because um, they, we cannot, in this democratic country, we are not able to exist side by side with other fellow human beings. Dalits are always segre- uh, segregated from them and uh, they are treated as no human beings. That's why they built walls and uh, Uh, I mean, to uh, even untouchability is not just touching each other, like, but this kind of building walls itself shows that uh, they don't even want to see them. I mean, it was there once upon a time. There was in history they, they cannot even see uh, Dalit people. Even looking at them will pollute them. That kind of mentality was there.
इसी मुद्दे पे हमने बात की दलित एक्टिविस्ट डॉक्टर दीप्ति सुकुमार से। दीप्ति सुकुमार लंबे समय से चेन्नई में सफाई कर्मचारी आंदोलन के साथ सक्रिय हैं और वहां पर जो अनटचेबिलिटी की समस्या है उस पर काम कर रही हैं। दीप्ति, आपका न्यूज़ क्लिक में स्वागत है। कोयंबटूर में जो घटना हुई है, जो इंसिडेंट हुआ है अनटचेबिलिटी वॉल का, उसके बारे में थोड़ा बताइए। Please tell us about the that incident.
This happened three days ago, and uh, this was in Mettupalayam. Mettupalayam is, uh, is, is at the foothills of the of Ooty, of the Western Ghats. And uh, we got the news that uh, a, a wall had fallen over four houses. Arunthathiyars, who are Dalit community, it had fallen on the houses, and it had killed 17 persons, including two children. Now, at that time, we did not know the actual what was the problem and how the wall fell. So the news that came out was that it was only a because of the heavy rains that were there in that area, the wall collapsed because it was a very unsteady wall, it had collapsed and it fell on these four houses. Now, uh, so when we started probing and we had got getting news directly from the ground over there, we heard that it was a 20 foot high wall, 80 feet in length. And all the people who died were from the Arunthathiyar community, from the Dalit community. Hmm? And the person, the owner, and the wall was a privately built wall of a private compound. And the person who built that, who owns that wall and the compound, which was bounded, which had the wall as a boundary, was an upper caste person. And he's a textile business owner. I think he's into exports and all that. And he seems to be quite a close friend of the ADMK party, right? The ruling party. So what came out was that was an accident because of the monsoon rain. Within a few hours, the, the Dalit community, the civil society, the Dalit, the Dalit community members of the civil society, of different organizations, of different civil society networks started protesting that this is not a case of accidental death. The wall itself is an untouchability wall because we see many of these kind of walls all over Tamil Nadu, especially in the western belt, where you know where there is a lot of uh, you know caste casteism is very high. We see a lot of honor killing. We've seen a lot of you know untouchability cases over there.
So we see these walls a lot, especially in Madurai, Coimbatore, and that belt, there are a lot of these untouchability walls, where walls are put up between Dalit habitats and the upper caste habitats, so that the Dalits do not have access to the main village. So then they, we were, we were very sure that it has to be an untouchability wall because nobody is going to build a wall 20 feet high. It's, you know, it's, it's as high as a sec-, two floor, second floor building. Who will build a thing? So they, it was built main, and there's only one big bungalow inside the compound of this upper caste family was living there. So very obviously, and, and the, the, the main thing over here, Bhasha, is that the people, the victims, the people themselves, Arunthathiyar community themselves, are calling it an untouchability wall. It's called Teendamai Suvar. Teendamai Suvar means untouchability wall. Hmm? When the community themselves are calling it, then it has to be an untouchability wall. Who else has the right to, you know, to term? We have to listen to whatever they are saying because they know best what exactly it is. And the community themselves have been protesting against that wall for a very long time. They have given petitions in the local government also.
Means these, these Arunthathiyar families who are living, they have given the petition to the, uh, administration.
To the local administration saying that that wall, first of all, it is not safe, it is not steady, it is, it will fall down any time, it has to be demolished. And there is, there is a Tamil Nadu Untouchability Eradication Front has also raised the issue. Uh, I think last year also they have raised, and they've been raising it continuously, that that particular wall is an untouchability wall. So already it has been recorded and reported within the social media and within our, uh, you know, our, uh, our civil society network, especially among the Dalit groups, that it is an untouchability wall. So there is no doubt that it is an untouchability wall, whether it is a private, uh, property or a whatever it is, or common property. The wall is an untouchability wall, and the very fact that all the people who died are Dalits, and all the people who are living on the other side of the wall are all Dalits, and the person who has put up that wall is an upper caste person. He will not put up that kind of a wall between him and a, and a, a person of the same caste. He's not going to put up a 20-foot high wall. Because on the other side they were Dalit community only, he has put up the 20-foot high wall. It has to be an untouchability wall. There is no doubt about that.
Uh, ये जो untouchability wall है, how prevalent, कितनी ज़्यादा ये तमिलनाडु में आज का reality है?
It is a very common feature, especially in the south and in the and in the western, uh, uh, belt. Madurai, Coimbatore, and if you look at this side, uh, you know the, the, um, um, you know that, uh, Erode, Salem, all these sites there are many untouchability. There are these kind of walls will be there.
They are towns or they are villages where it is?
Areas, even uh, villages also. I myself have seen the villages also there are untouchability walls where the people themselves are, are calling it an untouchability wall. But it is more prevalent in towns where you have these in towns also it is there.
It is, it is, it is not a kind of a rural phenomenon or an urban phenomenon. It is, it is something that is happening everywhere. And even in cases where there are temples, you know, to block access to temples also such walls are put up. So when there is a temple, around the temple you will have, you will have this kind of a wall.
दोस्तों, चलते चलते एक दो जो अच्छी खबरें हमारे सामने आ रही हैं धीरे धीरे उन पर हम बात करेंगे। पहली तो आई छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ में 2012 में 19 आदिवासियों को सीआरपीएफ ने गोली मार दी थी। यह एक एनकाउंटर बताया गया था। अभी जो रिपोर्ट आई है, जो छत्तीसगढ़ सरकार ने हमारे सामने रिपोर्ट रखी है जुडिशियल इंक्वायरी कमीशन की, उससे एक बात साफ हुई है कि यह हत्याएं थीं, यह कोई एनकाउंटर नहीं था। इस तरह की रिपोर्ट आना, और वह भी तब जब छत्तीसगढ़ में जो आंदोलनकर्ता हैं, जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, वो लंबे समय से ये मांग उठा रहे थे कि यह एनकाउंटर पूरी तरह से फर्जी था। इस जुडिशियल कमीशन की रिपोर्ट को सामने लाना, इस पे बात होना और इस पे कार्रवाई की मांग उठना निश्चित तौर पे इंसाफ की एक कदम जीत है। इसी तरह से आपको याद होगा कि अपने पिछली खोज खबर कार्यक्रम में जब हम महाराष्ट्र सरकार की बात कर रहे थे, नई सरकार जो बनी है उसके सामने क्या-क्या चुनौतियां हैं, क्या-क्या कार्रवाई उसे करनी चाहिए, तब हमने पहला एजेंडा रखा था कि भीमा कोरेगांव में हिंसा के मामले में जिन लोगों को फंसाया गया, जो लोग जेल में हैं, उन पर उसे अपना रुख साफ करना होगा। हमें इस बात पे खुशी है कि आज जब हम आपसे दोबारा बात कर रहे हैं, कम से कम यह एक राजनीतिक मुद्दा बना है। वहां पर एनसीपी और कांग्रेस ने शिवसेना के सामने यह बात रखी है कि जिस तरह से वहां लोगों को पकड़ा गया, जिस तरह से लोग जेल में बंद हैं, इस पर सरकार को सोचना चाहिए और वो मुकदमे वापस लेने चाहिए। कम से कम एक बात साफ लगती है कि इतने लंबे समय से जो ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन हो रहा था, वह एक राजनीतिक मुद्दा बन रहा है। कितना बन पाएगा, इंसाफ कितना हो पाएगा, लेकिन यह बात तो तय है कि बिना लड़े, बिना आवाज उठाए हक मिलता नहीं है। सच की हमारी यह लड़ाई आपके साथ, आपके साथ यह संवाद जारी रहेगा। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, बना रहे हमारा और आपका साथ। देखिए, शेयर करिए खोज खबर। शुक्रिया।